मेरे प्यारे देश्वासियों, आज पूरी दुनिया में क्लाइमेट चेंज और बायो डाइवर्सिटी के सवरुक्षन की बहुत चर्चा होती है। इस दिशा में भारत के फोस प्रयासों के बारे में हम लगातार बात करते रहे हैं। भारत ने अपने वेटलेंड्स के लिए जो काम किया है वो जानकर आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। कुछ रोता सोच रहे होंगे कि वेटलेंड्स क्या होता है। वेटलेंडस साइड्स यानि वो स्थान जहां दल-दली मिटी जैसी जमीन पर साल भर पानी जमा रहता है। कुछ दिन बात, दो फर्वरी को ही वर्ल वेटलेंड्स दे है है। हमारी धर्ती के अस्तित्व के लिए wetlands बहुत जरूरी है क्योंकि इन पर कई सारे पख्षी, जीव, जन्तु, निर्भर करते हैं। ये biodiversity को समरुद्ध करने के साथ flood control और groundwater recharge को भी सुनिश्चित करते हैं। आप मैंसे बहुत लोग जानते होंगे रामसर साइट्स ऐसे wetlands होते हैं जो इंटरनेस्टल इंपोर्टन्स के हैं। वेटलेंस बले ही किसी देश में हो लेकि उन्हें अनेक मामदर्नों को पुरा करना होता है। तब जाकर उन्हें रामसर साइट्स गोशित किया जाता है। रामसर साइट्स में बीस हजार या उससे अधीक water birds होने चाहिए। स्थानी मचली की प्रजात्यों का बड़ी संख्या में होना जरूरी है। आजाजी के 75 साल पर अमृत महुसरों के दौरान रामसर साइट्स से जुड़ी एक अच्छी जानकारी भी मैं आपके साथ शायर करना चाहता हूँ। हमारे देश में अब रामसर साइट्स की कुल संक्या 75 हो गई है। जबकि 2014 के पहले देश में सिर्फ 26 रामसर साइट्स थी। इसके लिए स्थानिय समुदाय बधाई के पात्र हैं जिनों ने इस बायो डायवर्सिटी को संजोकर रखा है। यह प्रकृति के साथ सद्भाव पुर्वक रहने की हमारी सद्यो पुरानी संस्कृति और परंपरा का भी सम्मान है। भारत के यह वेटलेंड्स हमारी प्रकृतिक सामर्थ का भी उधारन है। ओडिसा की चिलका जील को 40 से अधिक वाटरबर्ड स्पीसिस को आइसरे देलेंग लिए जाना जाता है। कईबूल, लमजाम, लोक्ट्रा को स्वैंप डियर का एक मात्र नेचरल हैबिटाट माना जाता है। तमिल्नावु के वेट्थांगल को 2022 में रामसर साइट गोशित कियागा। यहां की बड़ पॉपुलेशन को सवरक्षित करने का पूरा स्रे आसपास के किसानों को जाता है। कश्मीर में पंजात नाग समुदाय एन्यूएल फ्रूट ब्लोसम फस्टिवल के दोरान एक दिन को विशेश तोर पर गाउं के जरने की साब सभाई में लगाता है। वर्ल्स रामसर साइट में अधिकतर यूनिक कल्चरल हरिटेज भी है। मनिपूर का लोक्टाक और पवित्र जील रेनुका से वहां के संस्कूतियों का गहरा जुड़ा रहा है। इसी प्रकार संभार का नाता मादूर्गा के अवतार शाकंबरी देविक से भी है। भारत में वेटलेंज का इविस्तार उन लोगों की विज़े से संभव होपा रहा है जो रामसर साइट के आसपास रहते हैं। मैंसे सभी लोगों की बहुत सरहना करता हूँ, मन की बात के सुरताओं के तरब से उन्हें शुब कामनाई देता हूँ।